Hey guys, welcome to my channel. Guys, इस वीडियो में हम हिंदी प्रैक्टिस सेट के 50 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो आपके यूपी b.ed entrance exam 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन पेपर हैं जो हम सॉल्व कर रहे हैं। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, पैटर्न क्या होता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो एंड तक देखें, बीच में स्किप ना करें। कोई प्रॉब्लम है किसी क्वेश्चन में तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि ये सभी प्रैक्टिस सेट जो हम सॉल्व कर रहे हैं यूट्यूब चैनल पे, ये सभी आपको फ्री में फ्री पीडीएफ आपको मिल जाएगी। लास्ट में मैं आपको बताऊंगी कि किस टेलीग्राम चैनल पर आपको ये पीडीएफ मिलेगी। तो फिलहाल हम फोकस करते हैं क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि इनमें से पृथ्वी कौन सा शब्द है, यानी पृथ्वी शब्द है तो वो कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है, तद्भव है, विदेशज है, ये इनमें से कोई नहीं। आपको फोर ऑप्शन दिए होंगे और साथ में आपको इस ये बताना है कि इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, यानी आपको वो जो राउंड वाला गोला वाला जो एक सीट मिलेगी उस पर आपको फिल करना होगा। तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, कमेंट करके बताइए। गाइस यहाँ आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि पृथ्वी कौन सा शब्द है। पृथ्वी एक तत्सम शब्द है। तत्सम शब्द क्या होते हैं? जो संस्कृत से मिलते जुलते हैं, और तद्भव जो हम आम भाषा में यूज करते हैं, यानी शब्द को तोड़ मरोड़ के जो हम यूज कर लेते हैं वो तद्भव बन जाता है, लेकिन तत्सम वो संस्कृत से मिलते जुलते शब्द होते हैं। यहाँ आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि संप्रदान कारक का परसर्ग है, यानी कि सभी जो कारक दिए होते हैं, कारक हैं हमारे, उनके सब परसर्ग होते हैं। जैसे कि कर्ता का परसर्ग होता है कर्ता ने, कर्म को, करण से, संप्रदान के लिए, यानी संप्रदान कारक का परसर्ग क्या होता है, के लिए। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ हम डी ऑप्शन करेक्ट कर देंगे। आपको कमेंट करके बताना भी है और साथ में काउंट भी करना है कि आप कितने क्वेश्चन सही कर पा रहे हैं। इससे आप एनालाइज कर पाएंगे कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है, आपको कितना और प्रिपेयर करना है। बार बार यही क्वेश्चन रिपीट होते हैं, नए क्वेश्चन नहीं फॉर्म होते, बस इन्हीं का पैटर्न थोड़ा चेंज कर दिया जाता है, यानी सीक्वेंस चेंज किया जाता है। इसलिए आप ध्यान से क्वेश्चन पेपर सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। इसमें कह रहा है कि मैं चित्र बना रहा हूँ, इस वाक्य में कौन सा काल है? तीन काल होते हैं, भूतकाल, भविष्यकाल और वर्तमान काल। तो इसी में आपको बताना है कि इस सेंटेंस में कौन सा काल है। भविष्य काल है, भूतकाल है, अनिश्चित काल है या वर्तमान काल है। तो कमेंट करके बताइए कौन सा हो जाएगा। ये काम वर्तमान में हो रहा है, यानी कि डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इसे कोई भी सही कर सकता है। तो ऐसे ही सिंपल से और इजी क्वेश्चन भी देखने को मिलते हैं एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इस क्वेश्चन में कह रहा है कि आलू जो है, आलू जो शब्द है जिसका यूज हम सब्जी बनाने में करते हैं, वो किस भाषा का शब्द है, यानी किस भाषा से लिया गया है। पुर्तगाली भाषा का शब्द है, चीनी भाषा का शब्द है, अरबी भाषा का शब्द है या अंग्रेजी भाषा का शब्द है। तो कमेंट करके बताइए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। ए ऑप्शन हो जाएगा। आलू शब्द जो है वो पुर्तगाली भाषा का शब्द है, वो देशज नहीं है, विदेशी, यानी कि ये पुर्तगाली भाषा का शब्द है। तो यहाँ ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये उच्चारण स्थान से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, हमेशा आपको देखने को एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट ये कंफर्म है। इसलिए मैं आपका एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी जिसमें मैं आपको डीपली एकदम क्लियर कर दूंगी कि ये उच्चारण स्थान से रिलेटेड, अ, क्या ट्रिक होती है, कैसे आप याद कर सकते हैं। तो फिलहाल हम कभी इस क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। इसमें दिया हुआ कि ख वर्ड का उच्चारण स्थान क्या है, दांत है, तालु है, मूर्धा है या कंठ है। तो कमेंट करके बताइए जिन लोगों को भी इसके आंसर पता है। तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा मूर्धा। मूर्धा क्या होता है, जब आपकी जीभ पलट के, अ, तालु को, अ, टच करती है तो मूर्धा हो जाता है। जैसे कि चा वर्ग के जितने भी, अ, वर्ण हैं उनको आप अगर उच्चारित करेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि आपकी जीभ उलट के आपके तालु को स्पर्श करेगी तो वो मूर्धा हो जाता है। और का से कंठ होता है तो का मतलब का वर्ग, का वर्ग के जितने भी वर्ण हैं वो कंठ से रिलेटेड होते हैं। तालु, तालु आपके ट वर्ग से रिलेटेड होते हैं। दांत, दांत ता वर्ग से रिलेटेड होते हैं, यानी ता वर्ग के जितने भी वर्ण हैं वो दांत से हैं। तालु के जितने हैं वो ट वर्ग से रिलेटेड हैं और मूर्धा में आपके चा वर्ग के आ जाते हैं। चाचा जाझा चा वर्ग और साथ में र और खा, इन सभी का उच्चारण स्थान मूर्धा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा गूलर का फूल होना मुहावरे का सही अर्थ है, यानी गूलर का फूल होना एक मुहावरा, इसका सही अर्थ क्या है ये आपको बताना है। पहला ऑप्शन है अति प्रसन्न होना, फूल की तरह खिलना, दुर्लभ वस्तु या सुगंधित होना। तो गूलर का फूल किसी ने आज तक देखा है? किसी ने भी नहीं देखा। यानी कि जो चीज देखने में बहुत मतलब दुर्लभ हो, जिसे देखा ना जा सके, बहुत कम दिखे या दिखे ही नहीं, तो उसका मतलब होगा गूलर का फूल होना। यहाँ कौन सा वस्तु, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? सी ऑप्शन, यानी दुर्लभ वस्तु। गूलर का फूल आज तक किसी ने नहीं देखा, तो ये क्या है, एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है दुर्लभ वस्तु। तो यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि सुत एक शब्द है, इसको स्त्रीवाचक बनाना है, इसके लिए किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे आप? ई, ई, इक या आ। ये हम जानते हैं अगर सुत में हम आ लगा देंगे तो ये बन जाएगा सुता, और सुता क्या है, एक स्त्रीवाचक शब्द है। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि पैरों से लेकर सिर तक का एक शब्द क्या होगा, यानी एक सेंटेंस है पैरों से लेकर सिर तक, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? अधोपांत, आपाद मस्तक, नतमस्तक या इनमें से कोई नहीं। यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। पैरों से लेकर सिर तक का मतलब होता है आपाद मस्तक, यानी इसके लिए हम आपाद मस्तक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें कह रहा है कि काव्य में भाव तथा कला के सौंदर्य को बढ़ाने वाले कारक क्या कहलाते हैं? रस, छंद, चौपाई या अलंकार। तो राइट ऑप्शन इसमें कौन सा हो जाएगा गाइस? यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि काव्य में रस, ओ सॉरी, काव्य में भाव तथा कला के सौंदर्य को बढ़ाने वाले कारक अलंकार कहलाते हैं। यहाँ आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग्य निबंधकार कौन है? हरिशंकर परसाई, जयशंकर प्रसाद, आचार्य राम प्रसाद शुक्ल या महावीर प्रसाद द्विवेदी। राइट ऑप्शन बताइए, इसमें राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हरिशंकर परसाई को हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग्य निबंधकार के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये संधि विच्छेद से रिलेटेड है। ये भी मैं आपको बता दूं कि ये व्यंजन संधि का उदाहरण है। इसमें पूछ रहा है कि खडानन शब्द के संधि विच्छेद पर सही का निशान लगाएं, यानी सही संधि विच्छेद जो है वो आप बताएं। चार, चार ऑप्शन है आपके पास, खडधन आनंद, खडाधन आनंद, पड़ाधन आनंद, सॉरी पड़ा प्लस नन या खट प्लस आनंद। यहाँ आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। खट प्लस आनंद क्या किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? पहला तीसरे में कन्वर्ट हो जाता है, यहाँ खडानन बन जाएगा। तो यहाँ डी ऑप्शन एकदम सही है और ये व्यंजन संधि का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि चक्रधर जो शब्द है वो कैसा शब्द है? रूढ़ है, यौगिक है, योग रूढ़ है या विदेशी है? तो बताइए रूढ़ शब्द क्या होते हैं? जो हम आम बोलचाल में यूज करते हैं। यौगिक क्या होते हैं? जो दो शब्दों से मिलकर बने होते हैं। योग रूढ़ क्या होते हैं? जो दो शब्दों से मिलकर बने होते हैं और तीसरे का अर्थ प्रकट कर रहे होते हैं। और विदेशी जो हमारे मतलब कि जैसे पुर्तगाली भाषा के शब्द हो गए, तो ये सभी क्या हो जाते हैं? विदेशी शब्द हो जाते हैं। तो यहाँ बताना है कि चक्रधर कौन सा शब्द है। यहाँ आप देखेंगे तो चक्रधर दो शब्दों से मिलकर बना है, चक्र प्लस धर, यानी चक्र को धारण करने वाला, और ये तीसरे की ओर संकेत कर रहा है यानी भगवान विष्णु। तो यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? सी ऑप्शन, यानी चक्रधर जो आपका शब्द है वो योग रूढ़ शब्द है। तो यहाँ सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है, यानी जिसमें से निश्चित नहीं हो पा रहा है, अनिश्चय है, वो सर्वनाम कौन सा है? ऑप्शन आपके पास कुछ, कौन, यह या क्या। तो राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा इसमें? यहाँ ए ऑप्शन सही हो जाएगा। कुछ मतलब कोई डेफिनेट नहीं पता हमें, यानी कि कोई एक लिमिटेड नहीं पता कि क्या है, एग्जैक्ट क्या है, डेफिनेट क्या है, यानी अनिश्चित है चीजें, कुछ भी कंफर्म नहीं किया जा सकता। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि संबंध बोधक अवयव किसके साथ प्रयुक्त होते हैं? संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ, विशेषण के साथ, क्रिया के साथ या काल के साथ। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। संबंध बोधक अवयव जो होते हैं वो संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ प्रयुक्त होते हैं। यहाँ ए ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
इसमें कह रहा है कि स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाले कारक क्या कहलाते हैं? आलंबन, उद्दीपन, विभाव या अनुभाव। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। स्थायी भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाले कारक कहलाते हैं विभाव। तो यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि त्यों त्यों निहारिये नेरे है नैना ही, त्यों त्यों खरी निकरे सा निकाय, यानी इस पंक्ति में अलंकार कौन सा है? यहाँ आप देखेंगे तो पुनरावृत्ति बार बार हो रही है कुछ वर्ड्स की, जैसे कि त्यों त्यों, ज्यों ज्यों, ये क्या है, बार बार रिपीट हो रहे हैं। ऑप्शन आपके पास उपमा अलंकार, रूपक, अनुप्रास या पुनरुक्ति। तो राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा? तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पुनरावृत्ति हो रही है, तो यहाँ आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यहाँ पुनरुक्ति अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें से कौन सा शब्द शुद्ध है, यानी शुद्ध रूप से लिखा गया है। पहला है उज्जवल, दीपक, मूर्ति या इनमें से कोई नहीं। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका? इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा डी, इनमें से कोई भी शब्द शुद्ध नहीं है। इसमें क्या होगा? दीपक, यानी कि जब बड़ी लगाएंगे तब ये राइट ऑप्शन हो जाएगा। मूर्ति में भी क्या करेंगे हम, इसमें बड़ा ऊ लगाना पड़ेगा, मूर्ति होता है। और उज्जवल में यहाँ आधा जा और होगा, ये पूरा जा नहीं होगा, आधा जा होगा, तब जाके ये शब्द शुद्ध बनेंगे। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन करेक्ट है कि इनमें से कोई भी शब्द शुद्ध नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि निम्न, निम्नांकित में से एक शब्द ऐसा है जिसमें उपसर्ग नहीं लगा है, उस शब्द को आपको बताना है। ऑप्शन आपके पास अतिक्रमण, प्रतिक्षण, सुगम या दर्शन। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसमें? डी ऑप्शन हो जाएगा। दर्शन में कोई भी उपसर्ग नहीं लगा है। उपसर्ग क्या होते हैं? जो आगे लगाए जाते हैं, जैसे कि यहाँ प्रति क्या है? उपसर्ग है। यहाँ अति क्या है? उपसर्ग है। तो क्या है ये? उपसर्ग है। तो ये सभी उपसर्ग है और दर्शन में कोई भी उपसर्ग नहीं लगा, इस वजह से इस क्वेश्चन के बिहाफ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि दृश्य काव्य के अंतर्गत कौन से आते हैं? नाटक और प्रहसन, नाटक और कहानी, नाटक और व्यंग, या प्रहसन और कहानी। तो राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा इसमें से? इसमें से आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं हमारे नाटक और प्रहसन। ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, इस वजह से इस पे आप स्टार लगा लीजिए, यानी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें एक चिन्ह दिया हुआ है और आपसे पूछ रहा है कि ये कौन सा चिन्ह है। ऑप्शन आपके पास लाघव चिन्ह, पुनरुक्ति बोध चिन्ह, आदेश चिन्ह या हंस पद। तो राइट ऑप्शन बताइए, राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका? बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो चिन्ह होता है ये पुनरुक्ति बोध चिन्ह कहलाता है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फिर कह रहा है कि प्रकृति के सुकुमार कवि कौन से कहलाते हैं, यानी कौन से कवि प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद या कबीर। कमेंट करके बताइए राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो प्रकृति के सुकुमार कवि हैं उन्हें सुमित्रा नंदन पंत को प्रकृति के सुकुमार कवि कहे जाते हैं, यानी प्रकृति के सुकुमार कवि कहलाते हैं। कौन से? सुमित्रा नंदन पंत जी। तो यहाँ बी ऑप्शन करेक्ट है। ये कह रहा है कि स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है, यानी इनमें से कौन सा चिन्ह स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है? ऑप्शन आपके पास चूहा, स्वान, कबूतर या सिंह। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका? डी ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो सिंह है वो स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक माना जाता है। फिर कह रहा है कि अली शब्द के दो अर्थ हैं, यानी अली एक शब्द है जिसके दो अर्थ हैं, तो कौन कौन से वो दो अर्थ है ये आपको बताना है। ऑप्शन आपके पास भौरा और सखी, घाट और घर, जल और पानी या पिता और भाई। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन सही है। अली का मतलब भौरा भी होता है और अली का मतलब सखी भी होता है, तो यहाँ ए ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि वह बहुत बोलती है, वाक्य में क्रिया विशेषण क्या है? वह, बहुत, बोलती या है। तो राइट ऑप्शन कौन सा है इसका? बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत क्या है? क्रिया विशेषण, यानी क्रिया विशेषण क्या होते हैं? जो क्रिया की विशेषता बताएं। बहुत क्या है? बोलना तो क्रिया हो गई, बहुत मतलब उसकी विशेषता बता रहा है कि वो बहुत ज्यादा बोलती है, तो बहुत हमारा क्रिया विशेषण हो जाएगा। इस क्वेश्चन देखते हैं, ये देखिए उज्जवल इस तरह लिखा जाता है, यही हमने उस क्वेश्चन में देखा था जिसमें गलत लिखा हुआ था। इसमें कह रहा है कि उज्जवल पद में संधि कौन सी है, यानी उज्जवल क्या है, संधि विच्छेद अगर करेंगे उत प्लस ज्वल हो जाएगा। तो वही पूछ रहा है कि इसमें कौन सी संधि है, दीर्घ संधि, गुण संधि, व्यंजन संधि या विसर्ग संधि। तो अभी मैंने संधि विच्छेद करके आपको बताया, इससे आपको पता ही चल गया होगा कि इसमें कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है, यानी उज्जवल में व्यंजन संधि है। तो यहाँ आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि छायावादी युग के प्रवर्तक कौन है? जयशंकर प्रसाद, श्रीधर पाठक, सुमित्रा नंदन पंत या रामचंद्र शुक्ल। तो राइट ऑप्शन बताइए कमेंट करके कौन सा हो जाएगा। यहाँ आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो छायावादी युग के प्रवर्तक हैं वो जयशंकर प्रसाद जी हैं। जयशंकर प्रसाद जी को छाया युग के प्रवर्तक के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ आपका ये ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फिर कह रहा है कि पावक शब्द उदाहरण है। पावक क्या है? एक संधि विच्छेद अगर करेंगे तो पौधन अक हो जाएगा। तो पूछ रहा है कि ये किस संधि का उदाहरण है? दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि या अयादि स्वर संधि। मैंने आपको अभी बताया इसका संधि विच्छेद हो जाएगा पौ प्लस अक, औ का क्या हो जाएगा? आव हो जाएगा। तो ये सभी चीजें किसमें आती हैं? ऐ, आय, औ, आओ, ये इसमें डी में आती है। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा कि पावक आपका अयादि स्वर संधि का उदाहरण है। फिर कह रहा है कि सामान्यतः काव्य के कुल कितने भेद बताए गए हैं, यानी काव्य के जो भेद बताए गए हैं वो कितने बताए गए हैं? एक, दो, तीन या चार। राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा कि काव्य के दो भेद बताए गए हैं, दृश्य काव्य और श्रव्य काव्य। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
फिर कह रहा है कि प्रसारण का विलोम शब्द क्या है? प्रसारण मतलब एक्सपेंशन, उसका विलोम शब्द क्या हो जाएगा? ऑप्शन आपके पास प्रतिपादन, आरक्षण, आकुंचन या सदर्शन। यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि प्रसारण का विलोम शब्द हो जाएगा आकुंचन, यानी कि हम क्या करें, उसको समेट रहे हैं, उसको एक्सपैंड नहीं कर रहे हैं, तो इस वजह से यहाँ सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि लोक संस्कृति का जन्म हुआ, यानी लोक संस्कृति जो है वो उसका जन्म कहाँ हुआ? शहरों में, गांवों में, कस्बों में या विद्यालयों में? यहाँ हम सभी जानते हैं कि लोक संस्कृति का जो जन्म हुआ है वो कहाँ हुआ है? गांव में हुआ है। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि कृपाण शब्द है, ये देखिए देशज विदेशज तत्सम तद्भव, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने ही आने हैं। तो वही पूछ रहा है कि कृपाण जो शब्द है वो कैसा शब्द है? आगत शब्द है, देशज शब्द है, तद्भव शब्द है या तत्सम शब्द है? तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि जो शब्द संस्कृत से मिलते जुलते हैं वो हमारे तत्सम शब्द होते हैं। तो कृपाण हमारा तत्सम शब्द हो जाएगा, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कह रहा है कि बुद्धि भ्रमित होना किस मुहावरे का सही अर्थ है? चक्कर में पड़ना, अक्ल पर पत्थर पड़ना, धोखा खाना या उल्लू बनाना। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन, चक्कर में पड़ना, यानी कि हम कंफर्म ही नहीं कर पा रहे हैं, हमारी बुद्धि जो है वो भ्रमित हो रही है, हम क्या कह रहे हैं एक चीज को डेफिनेट ही नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि सिर से बोझ उतारना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? भार टालना, बक्सा रखना, जमीन पर कुछ पटकना या बात पक्की होना। सही ऑप्शन बताइए। लोग कहते नहीं कि बिटिया की शादी कर दी तो सिर से बोझ उतर गया। क्या होता है कि एक भार था जो हमारे सर से टल गया है। तो यहाँ ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी सिर से बोझ उतारना मतलब भार डालना। इस क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि रूढ़ शब्द कौन सा है? वाचनालय, समतल, विद्यालय या पशु। रूढ़ शब्द मतलब जो हम आम बोलचाल में यूज करते हैं। तो पशु कैसा शब्द है? इसे हम आम बोलचाल में यूज करते हैं कि पशुओं को चारा दे दो, देखो पशु ना आ जाए। ये क्या है? एक रूढ़ शब्द है जिसे हम लोगों ने मतलब आपस में बोलते हैं, जो समाज ने बनाया है, जो हम अपने समाज में यूज करते हैं नॉर्मल बेसिक तौर पे। इसी वजह से यहाँ डी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर कह रहा है कि महोत्सव में संधि कौन सी है? इसका संधि, जब भी संधि पूछे सबसे पहले उसका संधि विच्छेद कर लीजिए। तो महोत्सव का संधि विच्छेद हो जाएगा महा प्लस उत्सव, यानी आ का ओ बन रहा है, महा प्लस उत्सव, सॉरी उ का ओ बन रहा है। तो उ का ओ किसमें बनता है? कमेंट करके बताइए। गुण संधि, विसर्ग संधि, अयादि संधि या व्यंजन संधि। राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ आपका? गुण संधि, क्योंकि आ के बाद अगर ई ई छोटी बड़ी या छोटा उ या बड़ा उ अगर आ जाता है तो उसका ओ हो जाता है, छोटा उ बड़ा उ का ओ हो जाता है। तो महा प्लस उत्सव यानी आ प्लस उ ये मिलके बन जाएगा ओ, तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
महोत्सव में कौन सी संधि है? गुण संधि है। फिर कह रहा है कि अंबर का विलोम शब्द क्या है? अंबर मतलब क्या होता है? आकाश, जो हम अपने सर पे देखते हैं सुबह, देखिए आकाश की तरफ, तो वो क्या है? अंबर, अंबर है, अंबर। पूछ रहा है कि इसका विलोम शब्द क्या होगा और आकाश का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? पृथ्वी। अब देखिए इसमें पृथ्वी कौन सा है? अवनी, आकाश, अभिन्न या प्रक्षिप्त। जानते हैं अवनी मतलब होता है पृथ्वी, तो अंबर का विलोम शब्द हो जाएगा अवनी। तो यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि मुझे कैसा शब्द है, यानी मुझे जो शब्द है वो कैसा शब्द है? मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, उत्तम पुरुष या प्रथम पुरुष? कमेंट करके बताइए राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका? सी ऑप्शन, मुझे उत्तम पुरुष है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि बहिर्मुखी में समास कौन सा है, यानी समास से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। ऑप्शन आपके पास अव्ययी भाव, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास या कर्मधारय समास। कमेंट करके बताइए इसमें कौन सा समास हो जाएगा? बहिर्मुखी, यानी यहाँ अवयव का प्रयोग हुआ है, बहि प्लस मुखी, बहिर्मुखी, यहाँ अवयव का इस्तेमाल हुआ है, इस वजह से यहाँ अवयव अव्ययी भाव समास हो जाएगा, यानी ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि सूरदास की साहित्यिक भाषा कैसी है? ब्रजभाषा, अवधी, भोजपुरी या मैथिली? राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? ब्रजभाषा, क्योंकि सूरदास जो लिखते थे, यानी जो काव्य संग्रह था उनका, जो कविताएं लिखते थे, जो दोहे लिखते थे, भजन लिखते थे, वो कृष्ण पे आधारित थी, यानी भगवान कृष्ण पर आधारित थी। भगवान कृष्ण किससे? ब्रज से रिलेटेड थे, तो इनकी जो भाषा थी वो ब्रज भाषा थी। यहाँ आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि महाकाव्य में वर्णन होता है, किसका वर्णन होता है? मानव जीवन के वृहद और व्यापक चित्रण का, मानव जीवन के सूक्ष्म पक्ष का चित्रण, मानव जीवन के एकांकी पक्ष का चित्रण या मानवेतर जीवन के वृहद पक्ष का चित्रण। तो राइट ऑप्शन बताइए कौन सा हो जाएगा यहाँ? ए ऑप्शन सही हो जाएगा कि मानव जीवन के वृहद और व्यापक चित्रण का महाकाव्य में वर्णन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहे हैं काली मिर्च में कौन सा समास है? कर्मधारय, तत्पुरुष, द्वंद्व या बहुव्रीहि। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसमें? यहाँ आपका कर्मधारय समास हो जाएगा, क्योंकि विशेषता बताई जा रही है। देखिए काली मिर्च, यानी मिर्च कैसी है? काली है, काली मिर्च। यहाँ विशेषता बता रहा है, जहाँ विशेषण विशेष की बात की जाए वहां कर्मधारय समास आ जाता है, तो यहाँ ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है कि उर्वशी जो काव्य कृति है वो किसकी है? अज्ञेय की, सुमित्रा नंदन पंत की, रामधारी सिंह दिनकर की या कुंवर नारायण की। यहाँ देखिए आपसे लेखक और उनकी रचनाओं के बारे में पूछ लिया गया है, तो इससे भी रिलेटेड एक दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? रामधारी सिंह दिनकर। उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति है, तो इस वजह से यहाँ सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर कह रहा है कि सन्यासी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? पर्यायवाची मतलब जो मिलते जुलते शब्द, सॉरी।
ऑप्शन आपके पास ढोंगी, बाबा, वृद्धा या दंडी। तो इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? डी ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी संन्यासी का पर्यायवाची दंडी होता है। फिर कह रहा है कि अद्भुत रस का स्थायी भाव कौन सा है? सभी रसों का कुछ ना कुछ स्थायी भाव होता है, यहाँ अद्भुत रस का स्थायी भाव आपसे पूछा गया है। ऑप्शन आपके पास जुगुप्सा, विस्मय, भय या उत्साह। तो राइट ऑप्शन बताइए कि इसमें से राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अद्भुत रस की बात की जा रही है तो यहाँ विस्मय इसका स्थायी भाव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि कौन सा कवि भक्ति काल का नहीं है, यानी कि कुछ भक्ति काल के कवि थे, उन्हीं में से आपसे पूछ रहा है कि कौन से कवि भक्ति काल से रिलेटेड नहीं है। ऑप्शन आपके पास ईश्वरदास, नाभादास, मतीराम या रहीम। यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन है वो है सी, मतीराम जो है वो भक्ति काल के नहीं है। इसके अलावा ईश्वरदास, नाभादास, रहीम ये सभी भक्ति काल के कवि हैं। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यह निगेटिव पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, यानी कि जो वाक्य शुद्ध नहीं है उसको आपको बताना है। ऑप्शन आपके पास मैं आज विद्यालय नहीं जाऊंगा, बच्चों को काट कर फल खिला दो, ये पढ़ के ही अजीब लग रहा है, यानी यही वाक्य आपका क्या है, शुद्ध नहीं है। तो यहाँ आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कह रहा है कि कारवा किस विधा की रचना है, यानी नाटक है, कहानी है, उपन्यास है या एकांकी है। यहाँ जो आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी। कारवा क्या है, एक एकांकी है। और आपको कमेंट करके बताना है कि ये किसकी रचना है, यानी कारवा जो एकांकी विधा की रचना है वो किसकी रचना है, ये आपको कमेंट करके बताना है। फिर कह रहा है निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए, यानी जो दो वाक्यों से मिलकर बना हो, इन्हें आपस में जोड़ दिया गया हो, जिन्हें हम सेपरेट कर सकते हैं। ऑप्शन आपके पास उत्तर देने का यह ढंग ठीक नहीं है, उसे गर्व है कि वह उच्च कुल में पैदा हुआ, दवा लो और बुखार कम हो जाएगा, यह बात सभी को स्वीकार्य है। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा यहाँ आपका, सी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि इसे आप दो वाक्यों में चेंज कर सकते, मतलब कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे दवा लो ये एक और सेंटेंस बन गया, बुखार कम हो जाएगा ये दूसरा सेंटेंस मिल बन गया, इन दोनों को मिला के संयुक्त वाक्य बनाया गया है, तो यहाँ आपका सी ऑप्शन करेक्ट है। फिर कह रहा है कि कंजूसी से धन व्यय करने वाले को हम क्या कहेंगे, यानी जो कंजूसी से जो बहुत ज्यादा कंजूस हो, पैसे खर्च करने में सोचता हो कि अरे क्या करेंगे पैसे खर्च करके, अब कहीं जाना है क्या करेंगे ऑटो लेकर, चलो पैदल ही चलते हैं, कुछ ना कुछ ठंडी कम हो जाएगी, तो ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहेंगे, मृषण, सॉरी मश्रण, मितव्ययी, अल्पव्ययी या कृपण। राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कंजूसी से धन व्यय करने वाले को मितव्ययी कहते हैं, बी ऑप्शन करेक्ट है।
फिर कह रहा है कि विशेषणों की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? नहीं, कुछ ऐसे भी शब्द होते हैं जो विशेषण की विशेषता बताते हैं। ऑप्शन आपके पास विशेष, क्रिया विशेषण, प्रविशेषण या सार्वनामिक विशेषण। राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? यहाँ आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो विशेषणों की विशेषता बताते हैं उन्हें हम प्रविशेषण कहते हैं। तो इस वीडियो में हमने टोटल 50 क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड है। गाइस 50 क्वेश्चन ही हिंदी के क्वेश्चन पेपर में पूछे जाते हैं, जिनमें से आपको सभी के आंसर देने होते हैं। एक क्वेश्चन का अगर आप गलत बताते हैं तो वहां आपका वन बाई थ्री या one by four, I think one by four आपका माइनस मार्किंग भी चलता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि b.ed entrance exam में माइनस मार्किंग होती है कि नहीं, कि नहीं पता नहीं है तो सबका टिक लगा दिया, जो आता है वो भी टिक, नहीं आता वो भी टिक। इसमें जो आप नंबर गेन करेंगे वो भी चले जाएंगे। तो माइनस मार्किंग होती है, इस बात का ध्यान रखें। अगर किसी भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इस वीडियो की जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और टेलीग्राम चैनल का लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम एक new previous year question paper solve करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और डेली क्लासेस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि आप, आपकी क्लासेस डेली होंगी जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है।